Hi guys, welcome back to your YouTube channel Pandey ji technical. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को यूपी बोर्ड रिजल्ट को लेकर जो बहुत बुरी खबर आ रही है उसके बारे में बताऊंगा। क्या आप लोग का जो रिजल्ट है वो इस बार आएगा कि नहीं आएगा। तो वीडियो को हमारे शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और आप हमारा चैनल देख रहे हैं Pandey ji Technical. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो न्यूज़ है वो 10 अप्रैल को अपडेट हुआ है। देखिए यहाँ 10 अप्रैल दिखा रहा है 2020। देखिए इसमें क्या बताया जा रहा है, हम लोग पूरा जो न्यूज़ है वो इस प्रकार देख लेते हैं। UP board class tenth twelfth result result जारी करने को लेकर बोर्ड अधिकारी ने दी है ये ताज़ा जानकारी। जानकारी क्या है हम लोग पढ़ लेते हैं। परीक्षा के रिजल्ट का इंतजार कर रहे छात्र बोर्ड द्वारा जारी किसी अन्य अपडेट का इंतजार करें तथा इस दौरान किसी भी अनाधिकृत स्रोत से मिली जानकारी पर कतई भरोसा न करें। यूपी बोर्ड की कक्षा दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट का इंतजार कर रहे छप्पन लाख ग्यारह हज़ार से अधिक छात्रों का इंतजार अभी और लंबा होता दिख रहा है। उत्तर प्रदेश प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यानी कि यूपीएमएसपी ने पहले 20 अप्रैल तक मूल्यांकन प्रक्रिया शुरू करने और जून के पहले सप्ताह तक परिणाम घोषित करने का फैसला किया था, मगर यह संभव नहीं लग रहा है। रिजल्ट का इंतजार अब जून से भी आगे बढ़ सकता है। यही फ्रेंड्स आप लोगों के लिए जो है वो बुरी खबर है कि आप लोग का जो रिजल्ट जून के फर्स्ट वीक में आने वाला था अब वो आगे बढ़ सकता है। हो सकता है कि आप लोग का जो रिजल्ट है वो जुलाई में आए। बोर्ड की तरफ से ये बहुत बड़ी खबर आप लोगों के लिए आ रही है कि इसमें बताया जा रहा है कि जो बीस अप्रैल तक तक मूल्यांकन होने का सोच रहे थे बोर्ड वाले, वो अब आपका नहीं होगा। ये जो है कोविड नाइन्टीन को देखते हुए आप लोग का रिजल्ट लेट से आएगा। हो सकता है कि जुलाई में आप लोग का रिजल्ट आए। उत्तर प्रदेश बोर्ड के अतिरिक्त सचिव शिवलाल ने इंडियन इंडिया न्यूज एक्सप्रेस को बताया, हमने 20 अप्रैल से मूल्यांकन प्रक्रिया शुरू करने का फैसला किया था, मगर लॉकडाउन को कई क्षेत्रों में बढ़ाया जा रहा है और वायरस संक्रमण के मामले हर दिन बढ़ते जा रहे हैं। इस कारण हमें अपना तय शेड्यूल स्थगित करना होगा। ऐसा नहीं लगता है कि हम जून के पहले सप्ताह में परिणाम घोषित करने की स्थिति में हैं। यानी कि जो है वो 14 अप्रैल को जो 21 दिनों का लॉकडाउन था वो समाप्त हो जाएगा। कई राज्य है सोच रहे हैं कि जो लॉकडाउन है उसे बढ़ा दिया जाए, हो सकता है कि लॉकडाउन बढ़ा दिया जाए। तो इसको देखते हुए जो है वो बोर्ड ने ये निर्णय लिया है कि आप लोग का जो मूल्यांकन है वो भी पूरा नहीं हो पाया है और जो रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट जून के पहले हफ्ते में आने के लिए जो है वो हो सकता है कि आप लोग का रिजल्ट पहले हफ्ते में नहीं आए, जुलाई में आए या फिर जून के लास्ट वीक में आए।
उन्होंने कहा है कि जैसी ही स्थिति नियंत्रण में होगी, कापियों की चेकिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। हम समझते हैं कि रिजल्ट जारी करने में देरी हो रही है, लेकिन फिलहाल प्राथमिकता लोगों के स्वास्थ्य और जीवन की सुरक्षा करना है। हालांकि कई बोर्डों ने कॉपी चेकिंग के लिए वर्क फ्रॉम होम मॉडल को अपनाया है, लेकिन यूपी बोर्ड ने अभी तक इस पर विचार नहीं किया है। देखिए फ्रेंड्स, ये बता रहे हैं कि हालांकि कई बोर्डों ने कॉपी चेकिंग के लिए वर्क फ्रॉम होम मॉडल का मॉडल को जो है वो अपनाया है, लेकिन अभी तक यूपी बोर्ड ने ऐसा जो है वो विचार नहीं किया है। बोर्ड अधिकारी के अनुसार कोरोना वायरस महामारी के कारण होने बिगड़ रही स्थिति को नियंत्रण करने के बाद ही बोर्ड कोई फैसला ले सकेगा। फिलहाल परीक्षा के रिजल्ट का इंतजार कर रहे छात्र बोर्ड द्वारा जारी किसी अन्य अपडेट अपडेट का इंतजार करें तथा इस दौरान किसी भी अनधिकृत स्रोत से मिली जानकारी पर कतई भरोसा न करें। देखिए, बोर्ड ये भी जानकारी दे रहा है कि आप जो है वो न्यूज़ फैल रहा है कि आपका बिना एग्ज़ाम किए आपको पास किया जाएगा। इस पर बोर्ड ने कहा है कि आप कि कतई जो है वो इस पर भरोसा ना करें जब तक कि कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाता है बोर्ड की तरफ से। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलिएगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।